कि एक कहानी कि नाम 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 है कबलीयथ और यह अविली बहुत उप्योगी कहानी है यह था उस अपट के पास एक वगीचा था उस वगीचे में गुलाब का पीड खड़ा खुड़ अव्गुलाब के पेड़ पर wam बहुत सुन्दर सुन्दर गुलाब के फूल लगे थे, उस गुलाब के पेड़ पर उसके पत्ते भी थे, लोग आते थे, उन फूलों की बड़ी तारीफ करते थे, कितना सुगंदित पुष्प है, कितना सुन्दर पुष्प है, एक पत्ता, गुलाब का पत्ता हमेशा इस प भूलती थी बताईए सब फूलों की तारीफ करते हैं मेरी तो कोई तारीफ ही नहीं करता है दिन वी थे एक दिन क्या हुआ के ह 생겼ा हुआ का जोका आया आजी में तब्दीर हूगे जब आधी आई तो वह पत्ताफ़ सबुछ वह तैस्नेस हो गया गुलाब का फूल तूट का गिर गया पेड़ए उखड़ गया और वह पत्ता उड़कर तालाब में जा गिर है जब थोड़ा सा सांत हुआ तूफान तो उस पत्ते ने देखा कि एक चीटी भी कहीं से उड़के आके उस तालाब में गिर गई है वो चीटी अपने जीवन को बचाने के लिए जद्दो जहद कर रही है तेरने की कोशिश कर रही है लेकिन वो डूब जा रही है उस पत्ते ने कहा कि रुक में तेरी जान बचाऊंगा वो पत्ता तैर के उस चीटी के के पास गया और छीटी झाहा कर तुम मेरी पीठ पर बैढ़ जाओ वो चीटी उसके पीट पर चड़ गई और पत्त उसको किनारे की तरफ ले गया जब किनारे पर दौनाँ पहुंचे तो चीटी उसकी से उतरके किनारे पर सूखी जमीन पर दोड़ी और चीटी ने उसका शुक्र यादा किया कि आज तुमने मिनी जान बचाई है तो मिरी या स भॉस सा सुभाव है उसमें थोड़ी सी सुगन्द आती थी वेकिन पत्ते में किसी की ज Vaan बचांगी सुगने से